हेलो दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं रिपेयर करने जा रहा हूं इस samsung का एलईडी टीवी को, जिसका मॉडल नंबर आप यहां पर देख सकते हो। इस मॉडल नंबर का टीवी के अंदर एक अनोखा प्रॉब्लम है, एक आईसी इसके अंदर ब्लास्ट हो चुका है। मैंने इसका पीछे का साइड मैंने खोल के रखा हूं, मैं इसका ढक्कन को हटा देता हूं और आपको दिखाता हूं कि कौन सा हमारा आईसी फूटा हुआ है और उस आईसी को हम कैसे पहचानेंगे और इसके जगह पे हम नया आईसी लगाएंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये चिप लेवल का रिपेयरिंग होने वाला है, तो आप इसको अच्छे से देखिए आखिर तक वीडियो को। तो इसके अंदर हमारा टोटल तीन बोर्ड लगा हुआ है, एक पावर सप्लाई बोर्ड, एक मदरबोर्ड और एक टिकन बोर्ड जो कि पैनल के साथ है। और इसके अंदर जो पावर सप्लाई बोर्ड है दोस्तों, यहाँ पे देखिए किसी ने मॉडिफाई करके यहाँ पे पाँच चौबीस मॉड्यूल लगा के रखा है, क्योंकि ये हमारा पावर सप्लाई तेरह वोल्ट का है और इससे तेरह वोल्ट सप्लाई को रेडी करने के लिए मॉड्यूल लगाया गया है। और यहाँ पे देखिए मॉड्यूल लगाने के बाद यहाँ पे कुछ दिन के अंदर ही हमारा ये वाला आईसी जो है ब्लास्ट हो चुका है, यानी कि फूट चुका है। और ये आईसी फूटने के बाद हमारा ये टीवी जो है वो वर्किंग कंडीशन में नहीं है, यानी कि ये स्टैंड बाई मोड में भी नहीं है, वर्किंग कंडीशन में भी नहीं है। लेकिन इसका पावर सप्लाई सेक्शन मैंने चेक करा, बिल्कुल सही है, पावर सप्लाई सेक्शन के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। और ऐसा दोस्तों किस लिए हुआ है, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा वोल्टेज आ गया था, उसके बाद ही ये हमारा आईसी जो फूट चुका है। तो हम सबसे पहले इस मदरबोर्ड को बाहर निकालता हूँ और बाहर निकालने के बाद इस आईसी को मैं बाहर निकालूंगा, यानी कि ये बोर्ड से रिमूव करूंगा, क्योंकि ये जो आईसी हमारा लगा हुआ है ये आईसी फूट चुका है, यानी कि ब्लास्ट जिसको बोला जाता है। और ब्लास्ट होने के बाद एक जो लेग है वो बिल्कुल ही बर्न हो चुका है, जिसको जल गया, मतलब जल गया है ऐसा आप कह सकते हो। यहाँ पे सीधा सीधा आपको देखने को मिल रहा है। और ये दोस्तों फिजिकल डैमेज है, इसलिए हमको देखते ही पता चल गया है कि यही आईसी हमारा ख़राब हुआ है। तो हमने इसके अलावा भी इसके आसपास जो भी कंपोनेंट्स लगा हुआ है हमने चेक करके देखा तो सा, सारे जो कंपोनेंट्स है वो सही है। कई बार ऐसा भी है दोस्तों कि एक कंपोनेंट्स खराब हो जाने के वजह से आसपास का जो कंपोनेंट्स है वो भी खराब हो जाती है, खास करके हमारा जो मेन आईसी है वो भी खराब हो जाती है। इस तरीके का अगर रेगुलेटर कभी खराब हो जाती है उस समय। तो हमने देखा कि इसका जो मेन आईसी है वो तो सही है, सिर्फ और सिर्फ यही वाला आईसी खराब हो चुका है, क्योंकि इस आईसी के अंदर कुछ प्रोटेक्शन दिया हुआ था जिसके वजह से ये आईसी जल गया है और बाकी जो सारे सर्किट है उसको बचा लिया है और इस बोर्ड को इसी तरीके से डिजाइन कराया गया है। तो देखिए हम इस आईसी को अब बाहर निकालेंगे और इस इस आईसी के जगह पे हम एक दूसरा जो हमारा स्क्रैप बोर्ड है उस स्क्रैप बोर्ड से निकाल के आईसी को यहाँ पे लगाएंगे। तो इसीलिए मैं कहता हूँ दोस्तों, जिसके पास जितना स्क्रैप बोर्ड रहेगा वो उतना ही ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे रिपेयरिंग फील्ड में। तो देखिए हमने आईसी को बाहर निकाल लिया हूँ और बाहर निकालने के बाद आप इसका कंडीशन देख सकते हो, बहुत ही बुरा कंडीशन हो चुका है जलने के बाद। तो अब हम ये जो स्क्रैप बोर्ड है इस स्क्रैप बोर्ड से इस आईसी को हम निकालेंगे, ये वाला आईसी। अभी ये आईसी हमारा वर्किंग कंडीशन में है, इसका मेन आईसी ख़राब हो चुका है, लेकिन इसका जो बाकी जो सारे कंपोनेंट्स है जैसे कि छोटे मोटे आईसी देख रहे होंगे, ये सारे के सारे सही है।
तो मैं सभी को कहता हूँ रिपेयरिंग फील्ड में जो भी लोग काम करते हैं, आप अपने पास जितना ज़्यादा हो सके स्क्रैप बोर्ड को रखिए और स्क्रैप बोर्ड रखने से आपको ऐसा फ़ायदा मिलता है और ऐसा आपको बेनिफिट्स मिल जाती है। अगर कोई ऐसी मार्केट से ना मिले तो उसको उठा के आप किसी भी बोर्ड के अंदर लगा सकते हो, चाहे वो स्क्रैप बोर्ड किसी भी चीज़ का क्यों ना हो, किसी भी टीवी का क्यों ना हो। हमारे पास बहुत सारे स्क्रैप बोर्ड है तो हमको फ़ायदा मिलता है इसी तरीके का। ये ऐसे देखिए अभी मार्केट में अगर नया आप खरीदने जाओगे तो आपको नहीं मिलेगा, तो नहीं मिलेगा तो हम इसको दूसरे बोर्ड से निकाल के हमने यहाँ पे लगा दिया हूँ। अगर हमारे पास पुराना बोर्ड या पुराना स्क्रैप बोर्ड नहीं रहता तो हमें इसके जगह पे नया बोर्ड को इंस्टॉल करना होता। तो मेरे पास नया बोर्ड भी है सेम नंबर का, और सेम नंबर का नया बोर्ड के अंदर इस आईसी का जो नंबर है मैं आपको माइक्रोस्कोप के ज़रिए दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखिए सेम आईसी का नंबर यहाँ पे देखिए, मतलब मार्केट से मिलना मुश्किल है, मतलब सही भी जगह नहीं मिलता है। तो चलिए अब हमने उस आईसी को जहाँ से रिमूव करा था उसी जगह पे सही सलामत हम बिठा देंगे और हम चेक करेंगे वीडियो चला के कि हमारा ये जो आईसी रिप्लेसमेंट का जो प्रोसेस हमने करा ये सक्सेसफुली हुआ है या नहीं। हमने इसी प्रकार के बहुत सारे टीवी ऑलरेडी रिपेयर कर चुका हूँ, काफ़ी सारे टीवी के अंदर हमने ठीक भी कर दिया हूँ, लेकिन ऐसा भी होता है कि आईसी रिप्लेसमेंट करने के बाद ठीक भी नहीं होता है। तो हम आपको इसको रिप्लेसमेंट करने के बाद हंड्रेड परसेंट रिपेयर हो जाएंगे ये आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं दे सकता हूँ, लेकिन नाइन्टी परसेंट चांसेस रहता है कि आपका टीवी जो है रेडी होने का चांसेस रहता है। इसलिए हम लोग इस तरीके का जो प्रोसेस है दूसरे स्क्रैप बोर्ड से निकाल के आईसी को लगाना या दूसरे स्क्रैप बोर्ड से कोई भी कंपोनेंट्स को उठा के लगाना, इस तरीके का चीज़ को हम करता रहता हूँ। यहाँ पे देखिए अब मैं इस बोर्ड को यहाँ पे लगा देता हूँ और लगाने के बाद सारे कनेक्शन करने के बाद इसका एक बार टेस्ट करना चाहूँगा ताकि हमें पता चले कि सभी वर्किंग कंडीशन में हमारा टीवी आया है या नहीं। क्योंकि जब भी इस प्रकार से कोई भी टीवी को रिपेयर करता हूँ उस समय 90% ऐसा होता है कि हमारा टीवी ठीक हो जाती है, लेकिन 10% ऐसा भी हो जाती है टीवी ठीक नहीं होता है। तो उस सिचुएशन में हमें दूसरा प्रोसेस को फॉलो करना होता है। अगर हमें लगे कि इसके अंदर बाक कन्वर्टर लगा के ठीक हो जाएंगे तो हम लोग बाक कन्वर्टर को लगा देता हूँ। अगर बाक कन्वर्टर लगाने के बाद भी ये ठीक नहीं होता है तो हम लोग जो इस मदरबोर्ड को ही चेंज कर देता हूँ, क्योंकि मदरबोर्ड हमें बहुत ही आसानी से मार्केट से मिल जाती है। अगर आपको भी किसी भी टीवी का आपको मदरबोर्ड चाहिए, चाहे वो ओरिजिनल हो या यूनिवर्सल, सभी मदरबोर्ड हमारे ऑनलाइन स्टोर से मिल जाएंगे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस रेंज के अंदर, बहुत ही कम कीमत के अंदर। ये जो पावर सप्लाई देख रहे होंगे, ये पावर सप्लाई भी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। ये आप पाँच चौबीस मॉड्यूल देख रहे होंगे, ये मॉड्यूल भी मिल जाएंगे। उसके बाद हमने अभी अभी जो मदरबोर्ड को रिपेयर करा हूँ वो मदरबोर्ड भी आपको हमारे स्टोर से मिल जाएंगे बहुत ही कम कीमत रेट के अंदर। इसके अलावा भी जो एम आई टी वी होता है और दूसरे टीवी होता है, सभी का मदरबोर्ड आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ये आईसी हमारे इस मदरबोर्ड के अंदर मैंने रिप्लेस करा हूँ, इसको रख देता हूँ। उसके बाद इसके अंदर पावर कॉर्ड लगा के एक बार चेक कर लेता हूँ कि आखिर हमारा टीवी जो है सक्सेसफुली रिपेयर हुआ है कि नहीं।
तो ये कभी जब भी ये टेस्ट करता हूँ नर्वस फील होता हूँ, तो हमारे कोई ऐसा एक्सपीरियंस हो चुका है तो उतना ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। चलिए हमने इसको स्विच को ऑन करा और स्विच को ऑन करने के बाद अभी जो है बैकलाइट आ चुका है और बैकलाइट आने के बाद अब हम देखते हैं कि इसका पिक्चर आया है कि नहीं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सक्सेसफुली हमारा टीवी रिपेयर हो चुका है। पहले नो सिग-, नो सिग्नल आया और अभी ये नो सिग्नल का मैसेज भी हमें देखने को मिल रहा है। चलिए इसके अंदर वीडियो चला के भी देख लेता हूँ एक बार।
হইতে ঐরাবত। ঐরাবত চলে ধীরে ধীরে।
ছিল পৃথিবীর সবচেয়ে অনন্য এক আপেলের গাছ। ওই গাছে যে আপেল হতো তা ছিল সোনার। প্রতিদিন মালি আপেলগুলি রাজার হাতে তুলে দিত।
একটা আপেল কম আছে মহারাজ।
রাজা ভীষণ রেগে যায় যখন মালি তাকে জানায় গাছে একটা আপেল কম আছে।
এই চোরকে আমি কখনো ছাড়বো না।
तो ये जो हमारा टीवी है या motherboard repairing का जो प्रोसेस है ये 90% के अंदर आया है, क्योंकि इस आईसी को रिप्लेसमेंट करने के बाद हमारा ये टीवी ऑन हो चुका है और मैं बहुत खुश हूँ इस टीवी को रिपेयर करने के बाद। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपको इस वीडियो को लेकर कुछ भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा और हो सके तो इसके ऊपर आपको वीडियो भी बना दूंगा। और इसी प्रकार के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए और बेल आइकन को भी प्रेस करके जुड़े रहिएगा। दोस्तों हमारे आगे आने वाले दिनों में बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस देखने को मिलेंगे, खास करके जो वीडियोस आपको दूसरे चैनल पे नहीं देखने को मिलता है उस तरह का वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। उसके साथ ही साथ वीडियो के अंदर जो भी कंपोनेंट्स इस्तेमाल करता हूँ, जो भी पार्ट्स इस्तेमाल करता हूँ, उसको खरीदने का लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ हमारे ऑनलाइन स्टोर के ज़रिए। तो उसका फ़ायदा लेने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए उसे ऑल द बेस्ट।